हेलो स्टुरेंड्स कैसे हैं सब लोग आज की इस कलास में आप लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बात करेंगे 11th कलास के एक महतपुर्ण सवाल के बारे में सिद कीजिये की प्रूव दैट स्टुर्ण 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 पाइ बदा 4-X जो है न पाइ बदा 4-X उसको A माल लेंगे, अब पाइ बदा 4-Y जो है न पाइ बदा 4-Y उसको B माल लेंगे, क्या माल लेंगे? पूटिंग पूट मने रखना होता है पाई बटा चार माइनस एक्स को ए पूट किया एंड पाई बटा चार माइनस वाई को पाई बटा चार माइनस वाई को मैंने बी पूट किया ठीक है? पाई बटा चार माइनस एक्स को मैंने ए माल लिया अब पाई बटा चार माइनस Y को मैंने क्या माल लिया B माल लिया मजाएगा अभी LHS देखिए कमाल का हिसाब है भईया LHS मतलब left hand side जो बराबर से पहले है जो equal से पहले होता है वो आपका LHS होता है left hand side होता है चलिए तो हो गया cos अब पाई बटा चार माइनस X को तो आपने A माल लिया है तो A डाल दीजिया राम से फिर cos अब पाई बटा चार माइनस Y को पाई बटा चार माइनस Y को आपने B माल लिया है B डाल दीजिये बीच में माइनस फिर है sin sin पाई बटा चार माइनस X पाई बटा चार माइनस X को आपने A मान दिया है पिर से साइन पिर से साइन पाई बटा चार माइनस Y को पाई बटा चार माइनस Y को आपने B मान दिया है यह हो गया कोस से इंटू कोस भी माइनस साइन इंटू साइन भी आपने पढ़ा होगा कमपाउंड एंगल में compound angle में आपने पढ़ा होगा कि ये 4 मिलकर cos A into cos B minus sin into sin B इस 4 मिलकर बनाता है फर्मूला को थी cos A plus B यहाँ minus है तो यहाँ plus दियान रखिएगा यहाँ minus तो यहाँ plus यहाँ plus तो यहाँ minus आगे बाद को बढ़ाईए cos अपने अस्थान पर बना हुआ है अब A का भैलू put कीजिए A का भैलू pi बटा 4 minus x pi बटा 4 minus x plus B का भैलू pi बटा 4 minus y अब भैया आगे बढ़ते हैं cos अपने जगह पर pi बटा 4 का मतलब 45 degree पही नहीं जाहिएगा एकदम मेरे साथ बने रहिएगा pi बटा 4 का मतलब 45 degree माइनस में y pi का मतलब 180 degree बटा 4 180 degree बटा 4 180 degree बटा 4 मतलब 45 degree आप 45 में 45 जड़ दीजिएगा तक वाथी हो जाएगा बोलिये कुछ 90 हो जाएगा कि न हो जाएगा 45 ज़़ 45 हो जाएगा 90 degree हो जाएगा 90 degree बटा माइनस x आ माइनस y तो माइनस कॉमा ले लेंगे तो हो जाएगा x पलस y आप दसमा में पढ़े थे sin 90 degree माइनस theta बड़ाबर cos theta याद करिए sin 90 degree माइनस theta बड़ाबर cos theta ऐसा पर क्या है आप लोग तो sin 90 degree माइनस theta बड़ाबर क्या होगा तो cos theta sorry cos है हाँ sorry cos है हाँ really sorry cos है हाँ और cos 90 degree माइनस theta आपने पढ़ा है sin theta cos 90 degree माइनस theta आपने क्या पढ़ा है sin theta यहाँ cos था तो यहाँ cos रहेगा cos 90 माइनस theta तो हो जाएगा sin theta तो यह हो गया sin, थीटा का रहाता है माइनस के बाद, तो माइनस के बाद क्या है, तो x plus y, यह न थीटा हो गया, इस तरह से आपका लाना था sin x plus y, और आ चुका है, sin x plus y, यह हो गया, आपका RHS पूरूर। तो अंदाज कैसा लगा आपको मेरे पढ़ाने का, अच्छा लगा ना, चलिए, तो अच्छे से पढ़िए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, अभी तकर नहीं किये हैं था, क्योंकि जरूरी है, है ना, और अच्छा-चा वीडियो आपके लिए मैं ला र आपके लाओस, झालिए, तो यच्छा राओस।